Bihar एक गरीब राज्य है और केंद्र सरकार को इस, इसको विशेष राज्य का दर्जा देना चाहिए। वो जेट विमान पे चढ़ के कहाँ जाइएगा, बताइएगा ना। सत्रह साल से तो हम लोग लगातार देख रहे हैं कि Bihar में बाढ़ आती है और हेलीकॉप्टर से आप घूमते हैं, देखते हैं। Bihar में कानून व्यवस्था ध्वस्त कर गई है, लगातार अपराध Bihar में बढ़ रहा है, अपराधी लगातार, यहाँ तो मंत्री का आवास को भी जो है चोरी कर लिया जाता है अंदर घुस के। Bihar में शासन जो है वह ध्वस्त हो गया है और प्रशासन से अपराधी जो है खौफ नहीं खा रहे हैं लगातार। Bihar में देखिए अपराध अपने चरम पर है बिरजू जी, और जनता यहाँ की चाहती है कि Bihar में बदलाव हो।
Bihar की राजनीति में शराब के बाद अब हेलीकॉप्टर की चर्चा जो है जोरों शोरों से हो रही है। Bihar सरकार ने फैसला किया है कि अब वो हेलीकॉप्टर खरीदेगी, कैबिनेट में पास भी हो गई है। लेकिन सवाल है कि आखिर इतना हो हल्ला क्यों? मेरे साथ राजनीति को समझने वाले बहुत करीब समझते हैं चंदन जी, क्या लगता है हेलीकॉप्टर अगर सरकार खरीद रही है तो फिर विपक्षी पार्टियों को दिक्कत क्यों हो रही है? नहीं होना चाहिए दिक्कत।
नहीं नहीं, दिक्कत कहाँ किसी को है बिरजू भाई, दिक्कत किसी को नहीं है, लेकिन उस हेलीकॉप्टर पे, वो जेट विमान पे चढ़ के कहाँ जाइएगा, बताइएगा ना। आप छपरा चले गए क्या? सौ से ज़्यादा वहाँ जहरीली शराब पीने से मासूम लोगों की मौत हो गई, आप गए वहाँ पर? Bihar में कहीं भी कोई आपदा होती है तो मुख्यमंत्री जी कहीं जाते हैं क्या? तो हेलीकॉप्टर आप कहाँ जाइएगा हेलीकॉप्टर से? तो देखिए 2024 में प्रधानमंत्री बनने की लालसा आपकी है, यह तो किसी से छिपा हुआ नहीं है। Bihar में जब डेंगू का प्रकोप था उस समय आप जाके हरियाणा में जनसभा कर रहे थे, लगातार आप कभी केजरीवाल जी से मिल रहे थे, कभी कांग्रेस की देवड़ी को आप अगोरे हुए थे। तो आप कहाँ जाइएगा बताइए ना, एक बार स्पष्ट रूप से बता दीजिए कि आप उस हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल कहाँ कीजिएगा। वो अच्छी बात है कि जो भी आप खरीदिएगा हेलीकॉप्टर और विमान, वह सरकार की संपत्ति होती है, खरीदेंगे आप, चढ़ेंगे तेजस्वी जी, लेकिन आप उससे जाइएगा कहाँ माननीय मुख्यमंत्री जी? Bihar की जनता को यह जानने का हक है।
नहीं, नहीं, सरकार भाई Bihar बाढ़ से भी प्रभावित होता है, मुख्यमंत्री उस वक्त भी निकलते हैं, तो उस वक्त तो अपना हेलीकॉप्टर काम आएगा ना भाई।
आप तो जाते हैं, और अभी हम लोग देखें कि हर तकरीबन सत्रह साल से तो हम लोग लगातार देख रहे हैं कि Bihar में बाढ़ आती है और हेलीकॉप्टर से आप घूमते हैं, देखते हैं और कहाँ कहाँ बाढ़ आई है। सड़क मार्ग से तो कभी आप जाते नहीं हैं, क्योंकि जनता का जो विरोध है उसका सामना आपको करना पड़ेगा। तो पुराना वाला हेलीकॉप्टर भी ठीक ही थे, जब साल में एक बार निकलना है सिर्फ बाढ़ में तो पुराना वाले को ही मरम्मत करा लेते। क्योंकि देखिए आप ही कहते हैं और सदन में कहते हैं कि Bihar एक गरीब राज्य है और केंद्र सरकार को इस, इसको विशेष राज्य का दर्जा देना चाहिए।
पिछड़ा राज्य है हर एक मानक में, तो आपको जब पिछड़ा राज्य है, गरीब राज्य है, तब आपको इतना पैसा बर्बाद करने की जरूरत क्या है? जो पुराना वाला था उसको मरम्मत करा लेते। हमको लगता है कि वो भी उड़ ही रहा होगा, क्योंकि अब सरकार का हेलीकॉप्टर है तो जो उसके मानक होते हैं, रख रखाव होते हैं, मेंटेनेंस होता है, वो तो होता ही है और ठीक भी होगा। लेकिन चूंकि अब 2024 में माननीय प्रधानमंत्री जी के खिलाफ एक रणनीति बनानी है, तो देश में कई राज्यों में आपको भ्रमण करना होगा, विपक्षी एकता बनानी होगी, तो वो कहीं ना कहीं मंशा अंदर है और एक लंबा जो है सोच है माननीय मुख्यमंत्री जी का, उसी के मद्देनज़र हेलीकॉप्टर और एक जेट विमान सरकार खरीदने जा रही है।
चलिए दूसरा सवाल लेते हैं। क्या लगता है कि Bihar में वैसी परिस्थिति बन गई है जब राष्ट्रपति शासन लगा देनी चाहिए? क्योंकि हर तरह विपक्षी पार्टियां मांग कर, जो नीतीश कुमार की विरोधी पार्टी है, चिराग पासवान का जिक्र कर लेते हैं, वो अमित शाह से मिलते हैं, राज्यपाल से मिलते हैं, अमित शाह से मिलकर कहते हैं कि भैया स्थिति बहुत विपरीत हो गई है, अब तो लगाना ही चाहिए राष्ट्रपति शासन।
नहीं देखिए, Bihar में कानून व्यवस्था ध्वस्त कर गई है, लगातार अपराध Bihar में बढ़ रहा है, जहरीली शराब, चूंकि देखिए Bihar एक ड्राई स्टेट है, उसके बावजूद जब से 2016 के बाद से ही ये पहली घटना आपको मालूम है कि गोपालगंज में हुई थी, उसी समय से जो एक निरंतर चलने वाली यह घटना है लगातार हो रही है।
गोपालगंज में
अभी हाल फिलहाल में छपरा में करीब 100 लोगों से ऊपर कहा जाता है कि मौतें हुई हैं, 150 भी कोई आंकड़ा बताता है, और लगातार हो रहा है। अपराध बढ़ रहे हैं, भ्रष्टाचार Bihar में चरम पर है, बैंक डकैती है, हत्या है, लूट है, बलात्कार है। कई दलित बच्चियों का हम लोग ने देखा कि किस तरीके से दरिंदगी उसके साथ में हुई। अपराधी लगातार, यहाँ तो मंत्री का आवास को भी जो है चोरी कर लिया जाता है अंदर घुस के, तो अपराध तो Bihar में बहुत फैला हुआ है, ऊपर है।
ये सवाल है कि ये अपराध अभी हुआ है, ये एनडीए के कार्यकाल में भी था, जहरीली शराब से लोगों की मौत पहले भी हुई है, कानून व्यवस्था पर पहले भी सवाल उठे, तो अभी ही राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग क्यों?
नहीं देखिए, एनडीए जिस समय भारतीय जनता पार्टी गठबंधन में थी उस समय कानून व्यवस्था पर एक लगाम लग, लगाई जाती थी, जैसा देखने में भी आया है। लेकिन नीतीश कुमार जी की जो जो राजनीतिक जो इन, इनका एक रहा है, उभार रहा है, वह नब्बे के दशक के बाद आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी के विरोध में ही इनका उदय हुआ है, नीतीश कुमार जी का। और जो बार बार ये बताते थे कि देखो जंगल राज से हम किस तरीके से Bihar को निकालेंगे, विकास करेंगे, तो जनता तो उसी को लेकर माननीय मुख्यमंत्री जी को सत्ता सौंपी थी। उसी जंगल राज के जो पोषक लोग हैं आज उन्हीं के साथ मुख्यमंत्री जी हैं। तो अब जिस तरीके से Bihar के लोगों में एक डर व्याप्त है, उसको कहीं ना कहीं अब हम तो आपको ये कह सकते हैं कि Bihar में शासन जो है वह ध्वस्त हो गया है और प्रशासन से अपराधी जो है खौफ नहीं खा रहे हैं, लगातार अपराध हो रही है। Bihar में, पटना में आए दिन मर्डर होता है और Bihar के अड़तीसों जिला में लगातार हो रहा है। तो नीतीश कुमार जी का जो 2005 में कार्यकाल था वो अभी नहीं दिख रहा है। तो इसको लेकर चिराग पासवान जी गृह मंत्री जी से मिले हैं और Bihar में राष्ट्रपति शासन वो तो लगातार घूमते रहे हैं, अरवल में गए, आरा में गए, अभी छपरा में भी गए हैं और Bihar में तमाम वैसी जगह जहाँ जहरीली शराब से लोग मरे हैं वहाँ वो जाते रहे हैं। तो कई विषय हैं इस पे राष्ट्रपति शासन चाह रहे हैं। वहीं उनके चाचा हैं आदरणीय पशुपति कुमार पारस जी, वो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी से मुलाकात किए हैं, वो भी Bihar की जो वस्तु स्थिति है उसको जाकर बताए हैं, वो भी मांग किए हैं। क्योंकि राज्यपाल से तो दोनों लोग मिले थे और दोनों लोग का कॉमन मांग था कि Bihar में राष्ट्रपति शासन लगे और छपरा में जो घटना हुई है उस पर मुख्यमंत्री जी और चीफ सेक्रेटरी और डीजीपी Bihar पे केस हो, तो कॉमन मांग है।
वही था।
लेकिन Bihar में देखिए अपराध अपने चरम पर है बिरजू जी, और जनता यहाँ की चाहती है कि Bihar में बदलाव हो। और तीन उपचुनाव Bihar में हुए हैं। अगर इसी को आप Bihar का अगर नब्ज समझिए तो नीतीश कुमार जी का लोकप्रियता खत्म हो गई है, चुनाव ही हारे हैं, अपने नेतृत्व में भी हार गए और तेजस्वी प्रसाद यादव जी लड़े वो भी अपने नेतृत्व में हारे गोपालगंज में। तो Bihar की जनता तो मैंडेट इसलिए भी नहीं दी थी कि गठबंधन बार बार आप बदल लीजिए, अब अलग गठबंधन में है। तो Bihar हमको लगता है बहुत जल्द चुनावी मोड में आ जाएगा।
चलिए, Bihar बहुत जल्द चुनावी मूड में आने वाला है। तो सवाल की शुरुआत जो हम किए थे हेलीकॉप्टर से, लेकिन शराब पे भी जिक्र होने लगा, चर्चा होने लगा। चूंकि चिराग पासवान दिल्ली में गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात करते हैं, चाचा पशुपति कुमार पारस वो भी बीजेपी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात करते हैं और लगातार जो है विपक्षी जो बीजेपी कह सकते हैं, बीजेपी उनके जो सहयोगी है, उन तमाम जो सहयोगी हैं वो लगातार नीतीश कुमार के खिलाफ जो है वो मोर्चा खोल रखा है। और मांग एक ही है कि Bihar की बिगड़ती कानूनी व्यवस्था और जहरीली शराब जिस प्रकार से लोगों की मौत हुई और भी हो सकती है, संभावना जताई जा रही है, चूंकि शराबबंदी जिन पर लागू है नहीं, इस बात को सभी लोग स्वीकार करते हैं। तो कहीं ना कहीं इसी तर्ज पर कहा जा रहा है कि Bihar में जो है राष्ट्रपति शासन लगा देनी चाहिए। इसको इतना ही, देखते हैं टॉप। नमस्कार।